So hi everyone, this is me your Abhishek sir, your master teacher of chemistry, welcoming all of you to our video the channel Abhishek sir chemistry ASC में आपका स्वागत है। तो अगर आप एक ऐसे बच्चे और आप सोच रहे हो कि आपको पढ़ाई कैसे स्टार्ट करनी है, या फिर एक आप एवरेज बच्चे तो आपको किस तरीके से टॉपर बनना है, और एक ऐसा बच्चा है जिसके मार्क्स थोड़े से रह जाते हैं आउट ऑफ आने से, तो वो कैसे पूरे कर सकता है, तो इस वीडियो के थ्रू हम लोग जानेंगे। सबसे ज्यादा स्पेशल वीडियो होगी, छोटी सी वीडियो होगी, क्योंकि मुझे पता है कि आपका अटेंशन और कॉन्सेंट्रेशन का पावर बहुत कम है। ऐसा अगर नहीं है तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो देखिए, सबसे पहले मैं बात करता हूं Chemistry की। अगर मैं आपको मेरे बारे में बताना चाहूं तो मैं बीएससी Chemistry गोल्ड मेडलिस्ट हूं। मैंने मास्टर्स कर रखा है ऑर्गेनिक Chemistry में, उसमें मैं गोल्ड मेडलिस्ट हूँ। बीएड कर रखा है और बिहार एस्टेट एग्जाम भी क्वालिफाई कर रखा है, एमएचटीसीटी लॉ भी क्वालिफाई कर रखा है और सेकेंड ईयर अभी लॉ का मैं स्टूडेंट भी हूँ। बहुत सारी डिग्रीज है मेरे पास। अब इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। काफी टाइम से मैं पढ़ा रहा हूँ यूट्यूब पर, तो उसके बेसिस पे और जो मैंने चीजें देखी है उसके बेसिस पे मैं आपको सारी की सारी चीजें समझा के दूंगा। और याद रखिएगा, ये महाराष्ट्र का Chemistry का नंबर वन चैनल है जो कि सिर्फ और सिर्फ आपकी वजह से हुआ है। और आपने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके ऑल पे क्लिक कर देना। इसी तरीके से ध्यान से सुनिएगा, फिजिक्स का भी दुबे जी करके हमारा एक चैनल है जो कि फिजिक्स का महाराष्ट्र का नंबर वन चैनल है, तो आप इसको भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक कर देना, नोटिफिकेशंस मिस नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं Chemistry की। सबसे पहली बात तो ये समझिए, Chemistry में टोटल सोलह चैप्टर्स है, ये आपने सिलेबस देख रखा है, राइट। मैं बात करूं फिजिकल Chemistry की तो उसमें चैप्टर नंबर वन से लेकर के सिक्स, यानी कि टोटल छह चैप्टर मेरे फिजिकल Chemistry में आते हैं। उसके बाद इनऑर्गेनिक में मेरे तीन चैप्टर है, ऑर्गेनिक में मेरे चार चैप्टर है और अप्लाइड में तीन चैप्टर है। तो अब आप खुद से सोचिए सबसे ज्यादा चैप्टर्स कहां पर है? सबसे ज्यादा चैप्टर्स फिजिकल Chemistry में, तो वेटेज भी सबसे ज्यादा किसका होगा? फिजिकल Chemistry का होगा। तो हम लोग एक एक करके आज इस वीडियो में ये देखेंगे कि फिजिकल Chemistry और आपकी ऑर्गेनिक Chemistry जो बच्चों को हमेशा टफ लगती है उसमें कैसे मार्क्स स्कोर करेंगे। बाद के किसी वीडियो के अंदर हम लोग इनऑर्गेनिक और अप्लाइड Chemistry पढ़ेंगे, अगर इस वीडियो के नीचे पांच सौ से ज्यादा कमेंट्स आए तो। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले फिजिकल Chemistry की। बट ये क्या है? ओनली वन डे। देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा, आपके पास एग्जामिनेशन के पहले एक दिन की छुट्टी होगी। मेरे बोलने का मतलब क्या है, जिस तरीके से आप फिजिक्स का board exam का पेपर दे करके आओगे, दो बजे पेपर से छूटोगे, तीन चार बजे तक घर पे पहुंच जाओगे, तो पूरा दिन और उसके बाद का एक दिन, मतलब आपके पास सिर्फ और सिर्फ एक दिन की छुट्टी आपको टाइम टेबल में देखने मिलेगी। मैं वापस से कह रहा हूं, एक दिन में चौबीस घंटे, तो आपके पास सिर्फ और सिर्फ चौबीस घंटे मिलेंगे आपको, और उसी के अंदर आपको सोलह चैप्टर्स का प्रिपरेशन करना है। अगर मैं एक बात कहूं, मैं मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से कहूं, अगर एक टॉपर भी बच्चा है ना तो वो ज्यादा से ज्यादा पढ़ने की कोशिश करेगा तो सोलह घंटे तक पढ़ सकता है। मतलब सोलह घंटे सोलह चैप्टर, मतलब एक घंटे में एक चैप्टर उसे खत्म करना पड़ेगा। लास्ट ईयर हमने इसी चैनल पर एक रिकॉर्ड ब्रेक किया था जहां पे मैंने साढ़े सत्रह घंटे में सोलह चैप्टर्स विद न्यूमेरिकल के खत्म किए थे एग्जाम के एक दिन पहले। तो यही चीज मैं आपको बता रहा हूं कि आपके लिए सिचुएशन कितनी टफ है। मैं यही कहना चाहूंगा इस वीडियो के थ्रू कि आप कितने भी पढ़ लो, पहला चैप्टर कितने बार भी पढ़ लो, एक बार पढ़ो, दो बार पढ़ो, सोल्यूशंस पढ़ लो, कितने भी चैप्टर्स पढ़ लो, सोलह के सोलह पढ़ लो, बट सबसे ज्यादा डिफिकल्ट इस सिचुएशन में यह है कि एक दिन के अंदर उन सोलह चैप्टर्स का रिवीजन करना, ये सबसे ज्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
और यही करने में आधे से ज्यादा बच्चे फेल हो जाते हैं। वो देखेंगे कि उन्होंने रेगुलर के टाइम पे ग्रीन केमिस्ट्री जैसे चैप्टर को पढ़ा था, पॉलीमर्स जैसे चैप्टर को पढ़ा था, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स को पढ़ा था, बट एग्जाम के एक दिन पहले वो लोग उसका रिवीजन नहीं कर पाए। क्यों नहीं कर पाए? क्योंकि उनके पास टाइम की कमी थी और एग्जामिनेशन हॉल में घुस गए। तो ये आपके साथ नहीं होना चाहिए, क्योंकि जिस दिन आप पढ़ोगे और जस्ट अगले दिन आपको एग्जाम देनी है, उसके पहले भी आपको दो बार तो रिवीजन लगेगा ही लगेगा। तो यहां पर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी स्पीड, कि आप कितने कम टाइम में किसी एक पर्टिकुलर चैप्टर को रिवाइज कर सकते हो। इसीलिए मैं कहता हूं कि ज्यादा चैप्टर्स करने के बेसिस पे मत जाओ। ये मत सोचो कि आपको 16 के 16 करने, आप 5 ही चैप्टर करो। आपसे 5 होते ना, आप एक मीडियम बच्चे हो, थोड़े कमजोर हो, 5 ही करो, पर उन 5 को इस तरीके से करो कि उसमें से कहीं से भी क्वेश्चन आ जाए आप कर सको। ये बात I hope आपको समझी होगी। अगर आपको सच में ऐसा है कि मुझे बहुत ज्यादा स्कोर करना है तो आप 16 के 16 करो, 16 के 16 करो। एक पेपर तो 98 मार्क का आएगा, 70 मार्क का अटेम्प्ट करना है आपको, राइट। बट पॉइंट यही है कि एक दिन में आप कैसे रिवीजन करोगे, क्योंकि एक टीचर जो कि 7 साल से पढ़ा रहा है उसके लिए भी पूरे के पूरे 16 चैप्टर्स को कंप्लीट कराना 17.5 घंटे लग जाते हैं। तो इस बात को आप समझो, ठीक है। तो ये सबसे ज्यादा डिफिकल्ट टास्क है। अगर आप कर सकते हो तो कमेंट में जरूर बताना कि हाँ हम लोग एक दिन के अंदर रिवीजन करके दिखा देंगे 16 के 16 चैप्टर्स के। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जिस दिन आप फिजिक्स का पेपर देख करके आओगे आपको मेरी ये बात याद आएगी कि अरे हाँ सर ने कहा था कि सबसे ज्यादा डिफिकल्ट यही सिचुएशन है। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले फिजिकल केमिस्ट्री की। फिजिकल केमिस्ट्री में बेसिकली मोटा मोटी 3 से 4 चीज मुझे देखने मिलती है। सबसे पहला अगर मैं फिजिकल केमिस्ट्री की बात करूं तो उसमें अपने को डेरिवेशन दिखता है। आप कोई भी चैप्टर उठा के देखोगे उसके अंदर देखोगे आपको डेरिवेशन सॉल्व करना है, राइट। कोई भी डेरिवेशन जस्ट आपको क्या करना है, step by step by step by step by step by step by solve करना है। तो इसके अंदर आपको यह याद रखना है कि आप जब डेरिवेशन सॉल्व करोगे उसी के साथ साथ बच्चों आपको उसके बारे में भी लिखते हुए चलना है। आपने लिखा एम, आपने लिखा एन, आपने लिखा ए, तो आपको बताना है कि ए क्या है, एम क्या है, एन क्या है। वो भले ही आपको पता है बट आपको पेपर में एग्जामिनर को बताना पड़ेगा। तो डेरिवेशन की आप मेरे अकॉर्डिंगली 5 बार प्रैक्टिस कर लो, इनफ है। किसी भी डेरिवेशन की 5 बार प्रैक्टिस कर लो। लास्ट ईयर अगर आप मैं मेरी बात करूं तो मैंने हमारे इस यूट्यूब चैनल के ऊपर आप जाएंगे लाइव सेक्शन में, ठीक है, पॉपुलर वीडियोस के अंदर जैसे ही चले जाएंगे तो आपको यहां पर मैं थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल कर दूंगा तो आपको देखने को मिल जाएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट डेरिवेशन। इस वीडियो के अंदर मैंने पूरे के पूरे जितने भी अपने केमिस्ट्री के चैप्टर से सभी के मैंने डेरिवेशन करा रखे हैं, तो वो आप डेरिवेशन उसके थ्रू कर सकते हो। ये बात को आप समझ के ले लो, ठीक है। ऑलराइट, डेरिवेशन आप अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करिए तो आपका अच्छी तरीके से प्रिपरेशन हो जाएगा। पहला स्टेप मैंने क्या बताया फिजिकल केमिस्ट्री में, डेरिवेशन की प्रैक्टिस करिए। आप यहां पर देखेंगे तो आपको देखने मिल जाएगा, देखिए मैंने सारे के सारे डेरिवेशन, देखिए ये डेरिवेशन हो गया एफसीसी का, एससीसी का, इसी तरीके से सारे के सारे डेरिवेशन करवाए हैं बच्चों के। एकदम अज्जू सर केमिस्ट्री अभी से रिजल्ट एकदम धमाकेदार तरीके से, राइट। तो यही सर है, ठीक है। और यही सारी की सारी चीजें देखिए मैंने एक एक डेरिवेशन किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप सॉल्व कर रखा है, ये देख सकते हैं आप। इस तरीके से मैंने देखो पूरे के पूरे 6 चैप्टर्स के डेरिवेशन मैंने सॉल्व कर रखे हैं। क्या लिख रखा है, इंपॉर्टेंट डेरिवेशन महा मैराथन फिजिकल केमिस्ट्री HSC board exam 2024। तो वही चीज मैं आपको बता रहा हूं, प्रैक्टिस कर लेना डेरिवेशन की, ठीक है। डेरिवेशन के साथ साथ उसका थ्योरी भी याद रखना, थ्योरी भी लिखना। डेरिवेशन सॉल्व करके आओगे मार्क्स नहीं मिलता, आधा मार्क्स मिलता है, उसके साथ थ्योरी भी लिखना है। सेकंड सबसे इंपॉर्टेंट होता है न्यूमेरिकल, ठीक है। न्यूमेरिकल को बच्चे मैं अक्सर देखता हूँ कि छोड़ के जाते हैं, स्पेशली फिजिक्स की बात करूं, फिजिक्स में तो पूरा न्यूमेरिकल आप लोग छोड़ के जा रहे हो, हाँ या ना कमेंट में बता देना, राइट। तो न्यूमेरिकल की आप कैसे प्रिपरेशन कर सकते हो, आपको जस्ट यूट्यूब पर सर्च करना है solid state numerical by Abhishek sir chemistry, पूरा लॉग कैलकुलेशन के साथ स्टेप बाय स्टेप मैंने सॉल्व कर रखा है, ठीक है। Ionic equilibrium numericals by Abhishek sir chemistry, thermodynamics numerical by Abhishek sir chemistry, आपको देखने वीडियो मिल जाएगी, राइट। उसके बाद थ्योरी, कुछ भी थ्योरी है, ऑस्मोसिस की थ्योरी है, उसकी एक्सप्लेनेशन प्लस उसका डायग्राम, ये आपको प्रैक्टिस करना है। I hope आपको ये समझ में आ गया रहेगा कि आपको फिजिकल Chemistry के अंदर यही तीन चीज देखनी है। पहला डेरिवेशन जो कि लिख करके प्रैक्टिस होगा, न्यूमेरिकल जो कि आप वीडियोस के थ्रू देख करके सीख सकते हो, और थ्योरी विथ एक्सप्लेनेशन, ये आपको डिटेल लेक्चर्स को देख करके थ्योरी समझना है, कॉन्सेप्ट समझना है और उसके एक्सप्लेनेशन अपने ओन वर्ड्स में भी आप लिखोगे तो चलेगा, प्लस डायग्राम आपको अच्छे तरीके से ड्रॉ करना है और उसके लेबलिंग को एक्सप्लेन करना है, ठीक है। तो ये फिजिकल Chemistry मोटा मोटी है। फिजिकल Chemistry की बात करूं तो 38 मार्क की आपकी फिजिकल Chemistry है, आप इसको हल्के में मत लेना। न्यूमेरिकल की मैं बात करूं तो 14 मार्क का आपका न्यूमेरिकल है। ये मैंने किसी भी वीडियोस के अंदर आपको नहीं समझाया है, तो इस तरीके से मैं आपको समझा रहा हूं कि आपको फिजिकल Chemistry में किन चीजों पर ध्यान देना है, ठीक है। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट मेरे हिसाब से पीवाईक्यू होता है। पीवाईक्यू का मतलब होता है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। आपको यह पता होना चाहिए कि जो भी आपने टॉपिक पढ़ रखा है उसके ऊपर प्रीवियस ईयर में कौन कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, पिछले साल कौन सा पूछा है, 5 साल तक के कर लो, उसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आपको रिपीट होते हुए देखने मिल जाएंगे। आपको ये भी समझ में आएगा कि भाई ये जो मैं टॉपिक पढ़ के जा रहा हूं या तो जा रही हूं तो उस पर किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। इसके लिए आप क्या कर सकते हो, इसके लिए आप ब्यूटीफुल तरीके से ASC app पर जाइए, ये आपको कोर्स दिखेगा डीपीपी, इसका मतलब होता है डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम, पीवाईक्यूज और ये टेस्ट, ठीक है। तो इसी के अंदर आपको यहां पर पूरे के पूरे 16 के 16 चैप्टर्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको न्यूमेरिकल्स भी देखने मिल जाएंगे यहाँ पर, ठीक है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखिए सबके सब आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। ये है हमारा Chemistry का। इसी तरीके से मैं आपको दिखाना चाहूंगा हमारे पास बायोलॉजी का भी है। बायोलॉजी के अंदर हमने आपको तीनों चीज दे रखी है एक ही चीज के अंदर, यानी कि नोट्स, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और कंप्लीट फुल ईयर पेपर के विद सॉल्यूशंस। ये सारी की सारी चीजें दे रखी है। ASC app play store पर से जाकर के डाउनलोड करके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर लेना, ठीक है। ऑलराइट, चलिए अब बात करते हैं, यहां पर आते हैं हम लोग नेक्स्ट चीजों की तरफ, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है हमारे पास ऑर्गेनिक Chemistry। ऑर्गेनिक Chemistry मैं इसकी बात बताऊं तो सबसे पहले इसमें नेमिंग रिएक्शन होता है, ठीक है। साइंटिस्ट के नेम के ऊपर रिएक्शंस है, उनको अच्छे से याद करके जाओ, डायरेक्ट वैसे का वैसा क्वेश्चन आपको देखने मिल जाएगा। Wurtz reaction, Wurtz Fittig reaction, aldol condensation, तो भी आपका नेमिंग रिएक्शन आता है, वो सारा का सारा ऐसे का ऐसा आपको देखने मिल जाएगा। उसके बाद आता है प्रिपरेशंस कि यार ये बना के दिखाओ, वो बना के दिखाओ, इससे बना के दिखाओ, उससे बना के दिखाओ, ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपको देखने मिलेंगे। आईयूपीएसी टाइप होते हैं यार, क्वालिटी क्वेश्चंस पूछते हैं board exam में। फिर उसके बाद केमिकल रिएक्शंस, ए में बी मिलाओ बताओ सी क्या आएगा, ऊपर का रिएजेंट बताओ क्या आएगा, ये सब आपको कब पता चलेगा जब आप ऑर्गेनिक Chemistry की प्रैक्टिस करोगे विद the help of आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। तो मैं आपको एक चीज दिखाता हूं, आप यहां पर आइए, प्रीवियस ईयर पे क्लिक करिए, ठीक है। ऑलराइट, हम लोग चलते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के अंदर, मैं आपको दिखाता हूं बहुत ही बेहतरीन तरीके से। देखिए मैंने पूरे के पूरे डाल रखे हैं यहाँ पे, चैप्टर नंबर यहाँ से लेकर के यहाँ तक दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चार ही चैप्टर है आपके ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, इजी है, आप लोग अच्छी तरीके से सॉल्व करिए। देखिए यहाँ पर देखिए ये आई पैक पे क्वेश्चन आपको देखने मिल गए, right, write the structures of, right. फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर मेरा गला सूख चुका है, अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों से जरूर शेयर करना। ये देखिए नेमिंग रिएक्शंस भी है आपके पास, बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है, डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चंस भी है, बहुत सारी चीज़ें इसी के अंदर पूछी जाती है। I hope आप इनको प्रैक्टिस करोगे और अच्छे मार्क्स जरूर लेकर के आओगे। यूजेस भी देख करके जाना है आपको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर। यहाँ पर देख लीजिए ड्रॉ the structure of, ये देखिए मैंने आपको जैसे ही बताया था आईपैक वाले क्वेश्चंस आ रहे हैं, ऑलराइट। यहाँ पर आप देख लीजिए ग्रिग्नार्ड एजेंसी, ये देखिए ये बनाइए, how is phenol is converted into, ये कन्वर्जन वाले क्वेश्चंस अच्छे आते हैं, ठीक है। फिनॉल को आपको कन्वर्ट करना है बेंजीन में, पिक्रिक एसिड में, बेंजोक्विनोन में, ये सारे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में आपको ऐसे कैसे देखने मिलेंगे। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ते समय अच्छी लगती है, बट आप सॉल्व नहीं करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा टफ जाने वाली है, इस बात को आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ये सारी की सारी पीडीएफ आप अच्छी तरीके से सॉल्व करिए और तभी आपके अच्छे मार्क्स आ पाएंगे, ठीक है। चलिए I hope आपको ये समझा होगा। प्रैक्टिस करना ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को, नेम रिएक्शंस हो गए उसमें, प्रिपरेशन, आईयूपीएसी, केमिकल रिएक्शन किससे क्या बनेगा, क्या से क्या बन सकता है, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को मैं यहीं पे खत्म करता हूं और याद रखना इन दोनों चैनल को आपको सब्सक्राइब कर देना है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये मैं इसलिए बोलता हूँ क्योंकि आपके वीडियो आपसे छूटनी नहीं चाहिए कोई भी। यहाँ पर आपको देखने मिल जाएगा केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथमेटिक्स। आने वाले टाइम में जब C S I T electronics के एग्जाम्स आएंगे तो हम लोग हिंदी, इंग्लिश, इंग्लिश यहाँ पर आपको दुबे जी पे देखने मिल जाएगा, हिंदी, मराठी, ये सारी की सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर भी आपको करवा के दे देंगे, ऑलराइट। तो हम आपको पूरा का पूरा कंटेंट करवा रहे हैं ASC ऐप पर और दुबे जी ऐप पर जाकर के नोट्स, ये सारी की सारी चीज़ें, DPP previous year question collect कर लेना। जय महाराष्ट्र। वीडियो कैसी लगी जरूर बताना। राधे राधे। और हाँ, अगर पार्ट टू चाहिए रहेगा जिसके अंदर मैं इनऑर्गेनिक और अप्लाइड केमिस्ट्री की बात करूंगा तो वो भी बता देना कमेंट में, तो मैं बना दूंगा। जय महाराष्ट्र।